हलो फ्रेंड्स, RSSB के लिए डिक्टेशन नंबर 29, स्टार्ट होगा 5 सेकंड बात स्टार्ट जीवन काल में अनेकानेक गटनाई गटती रहती है कई गटनाई ऐसी होती है जो शनिक परभाव डाल कर सदेव के लिए विसमर्त हो जाती है कई गटनाई ऐसी होती है जिनकी इसमर्ती मानस पटल पर अपना परभाव सदेव बनाए रखती है और भूल जाने का पर्यत्न करने पर भी मस्तिस्क में बार बार उभरती रहती है मानव प्रकर्ती के अनुसार दुरगटनाई अधिक याद रहती है यहां मैं एक ऐसी ही आखो देखी घटना का वरनन कर रहा हूँ जिसको मैं कभी नहीं भूला पाऊंगा दिपावली के तुरंत बाद एक शेक्षनिक कारिक्रम में समिलित होने हम सभी साथी अजमेर गए थे साथ दिन तक हमारा शेक्षनिक कारिक्रम चलता रहा अंतिम दिन कार्तिक सुधी एकादशी का था मैंने अपने साथियों के समक्ष पुषकर यात्रा का प्रस्ताव रखा हम सब साथी भस में बैठकर पुषकर के लिए रवाना हुए रास्ते का प्राकर्तिक द्रश्य देखकर मन मयूर नाच उठा पहाडों को काटकर बनाई गई सडक के टेडे मेडे रास्ते में भी हमारी बस तीवर गती से चल रही थी आखिरकार हम लोग पुषकर पहुँच गए पुषकर में उस दिन भारी भीड थी ग्रामिन ओरतें रंग बिरंगी पौशाकें पहन कर आई थी भीड के मध्य जाना कठिन कारिय था इसलिए हम सभी कम भीड वाले घाट पर सनान करने पहुँचे इसी घाट पर कुछ ग्रामिन परिवार भी सनान कर रहे थे मैंने देखा कि एक महिला ने पहले स्वेम सनान किया फिर वह लगभग आठ वर्ष के अपने बालक को नहलाने लगी बालक की कुछ चपलता तथा माता के हातों की शुथिलता से बच्चा हात से छूट गया और सरोवर में गहरे पानी की और बहकर डूबने लगा मा अपने बच्चे को अपने पेरों के नीचे ही देख रही थी परन्तु उसे बालक को पकड़ने में सफलता नहीं मिल रही थी अनिस्ट की आशंका से वह रोने लगी उसके करुण क्रंदन ने मंगल में अमंगल कर दिया बालक के डूबने का समाचार वहां चारो और फैल गया सारे दर्शनार्थी और सभी इसनानार्थी सरोवर के घाटों पर खड़े होकर पानी में नजर लगाए खड़े थे कई गोता खोरों ने भी पानी में बच्चे की तलाश की दमकल विभाग की मोटर भी आई लेकिन सारे पर्यत्न असफल रहे बालक के माता पिता बुरी तरहे चीख चिल्ला रहे थे उनके रोने चीखने को देख हुए सुनकर अन्य लोग भी रुवांसे हो गए इतने में ही सरोवर के लगवग मध्य में कुछ काली सी वस्तु दिखाई दी फिर बच्चे का हाथ दिखाई दिया और दूसरे शन एक मगर बालक को मुह में दबाए उपर आया और एकदम दूर चला गया उस द्रश्य को देखकर माता बेहोश हो गई उस घटना को देखकर हम सभी अत्यदिक व्यथित हो गए और मुह लटकाए वापस आ गए मैंने जीवन में अनेक घटनाई देखी परन्तु ऐसी करुण घटना केवल एक ही बार देखी बार बार भुलाने का पर्यत्न करने पर भी वह द्रश्य मेरी आखों के सामने आ जाता है और मैं व्यथित हो जाता हूँ मेरे जीवन के लिए तो यह चिर इसमरणिय गटना है इसे में कभी भी नहीं भुला सकूंगा पेरा राश्ट्र के निर्मान के शेत्र में ऐसे मशीनरी काम आते हैं जिनकी सफलता के लिए महिलाओं में जागरती और उनका सहियोग अनिवारिय एवं अपेक्षित है ऐसे कामों के लिए सबसे पहले प्रेशिक्षन में घर गाओं की सफाई तथा अच्छा रहन सहन आदी आता है पड़े लिखे समाज में महिलाओं का इस्थान अद्वित्य होता है शिक्षन के बारे में जब तक महिलाओं में पूरा आकर्शन और उत्सहा नहीं होगा ग्रामिन जीवन इस्तर सुधारने का कोई भी प्रसिक्षन सफल नहीं हो सकता यही हम उनके खान पान या पोशन के बारे में भी कह सकते हैं अत्य सेक्षनिक कारियों में देश की सर्वांगिन भलाई के लिए उद्देश्य पून बनाया जाना चाहिए इसका उद्देश्य ग्रामिन लोगों को आरक्षन के लिए कारिय करना है ग्रामिन महिला संग एक ऐसी ही संस्था है समाज के किसी भी वर्ग की संपंता को बढ़ाने के लिए और महिलाओं में जागरती उत्पन करने और राष्ट्र के निर्मान के काम में उनका सहयोग प्राप्त करने के लिए इस संस्था ने भर्षक चेस्टा की है जब तक हमारा कार्य शेत्र और हमारा पर्योजन देहातों को सोशन से बचाना ही नहीं होगा तब तक ग्रामिन महिलाओं को पूरा सहयोग भी प्राप्त करना मुश्किल हो जाएगा और वे पिछड जाएंगी इसी उद्देश्य को ध्यान में रखते हुए लोगों को जीवन स्थर उचा उठाने और निकट भविश्य में उन्हें प्रसिक्षन देने में संरक्षन देने हैतु श्रम मंत्राले ने अपने निरिक्षकों को प्रसिक्षन संस्थानों का सरवेक्षन कारिय भी सोपा है पेरा सामाजिक द्रस्टी से भारत का द्वंद हमारे सामने विविन द्वंदो मसलन एकल परिवार एवं संयुक्त परिवार जाती वादी जाती विहिन समाज ग्रामिन नगरिये द्वंद विवा सन्यास का द्वंद आदी के रूप में दिखाई देता है आर्थिक नजरिये से भी भारत के सामने द्वंदों की बहुतायत रही है स्वतंत्रता के तुरंत बाद से ही भारत के नीती परक आर्थिक द्वंद शुरू हो गए थे राष्ट्र पिता गांधी जहां ग्राम स्वराज को आर्थिक विकास की धूरी मानते हुए सर्वोदे पंचायती राज हस्त शिल्प स्वय रोजगार को बड़ावा देना चाहते थे वहीं पंडित नहरू का जुकाव ओध्यूगिक द्रस्टी से पिछडे देश को तेवर ओध्यूगी करण वे कल कारखानू की ओक्सिजन से प्राण देने की ओर था साथ ही नीजी शेत्र और सारूजनिक शेत्र को अधिक वर्यता देने का द्वंद भारती अर्थ व्यवस्ता का एक मूल भूत द्वंद रहा है हाला कि पूंजिवादी व व समाजवादी अर्थ व्यवस्ताओं के मिशरित गुनों और गुनों को देखते हुए भारत ने मिशरित अर्थ व्यवस्ता की नई व्यवस्ता के माध्यम से इसका समाधान निकाला पेरा मनुष्य की सबसे बड़ी कमजोरी होती है उसका एहम एहंकार के वशिभूत हुआ व्यक्ति यह सोचता है कि यदी में जुक गया और मैंने सहन करना लिया तो लोग मुझे छोटा एवं कमजोर समझ कर मेरी उपेक्षा करेंगे परंतु वास्तविक्ता ऐसी नहीं है जुकने वाला व्यक्ति कभी छोटा या कमजोर नहीं होता बलकी वह उदार और ससक्त होता है फल से लदी हुई डाल जुकी हुई होती है साथ ही शहन्शेल भी एहंकार और धंब के कारण ही राजकुमार होते हुए भी दुर्योधन अपनी परभुता को इस्थापित नहीं कर सका पद के अनुरोप प्रतिस्था अरजित करना तो दूर वह लोगों की दरस्टी में भी गिर गया था बड़ा तो वह है जो दूसरे के अधिकार की रक्षा करता है दूसरे को सम्मान प्रदान करने अपने सम्मान की अभीवर्दी करता है स्टॉप